Hello and welcome friends, आज Tally के इस अध्यार में हम सीखेंगे कि बने हुए company को delete कैसे करते हैं, हाला कि ये बहुत ही छोटी सी चीज है और बहुत ही आसान सी चीज है, आप 10 सेकंड में, 5 सेकंड में even open करके Tally को और Tally में बने हुए company को delete कर सकते हैं, तो चलिए Tally के RP9 को मैं यहाँ पे open कर र रहा है, अगर आपके system में select company ना आ रहा हूँ, तो आपको alt के साथ F3, यानि की function button F3 press करना है, और enter press करना है, जैसे ही आप enter press करेंगे, तुरंत company सारी जो जितनी बनी हुई होगी, वो सब खुल करके आ जाएगी आपके सामने, जैसे माल यह रमेस and sons है, इसी company को हम delete करना चा company info पर जा करके और alter करना पड़ेगा, या alt के साथ F3 press करेंगे, तो यह window open हो जाएगी company info वाली, और आप alter पर click कर दे, जैसे ही alter पर click करेंगे, तो यह company सामने आ जाएगी, अब आपको alt के साथ press करना है D, जैसे ही alt के साथ D press करेंगे, तो यह delete वाला column, delete वाला जो window है, यह open ह हो जाएगा, आपको interface करना है, यह पूछ रहे क्या आप सच में इस company को delete करना चाहते हैं, तो yes कर दीजे, यह company delete हो गई, इसी तरह से कोई और company में delete करके आपको दिखा देता हूँ, बहुत ही छोटा सा 5 second का काम है यह, यहाँ पर जैसे माल यह, यह Indian and Aussies, यह company बनी हुई है, इसको आप delete करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप alter में आ जाएं, आगए alter में इस company को open कर लें, आप alt के साथ d press करें और interface करें, दो बार यह company delete हो जाएगी, मैं एक और company delete करके दिखाता हूँ आपको, यहाँ पर कोई भी company हम ले ले लेते हैं, जैसे suppose कीजिए, हम यह company ले ल करते ही, दो बार यह company delete हो जाएगी, इस तरह से हम company को delete कर सकते हैं, उमीद करता हूँ, बात समझ में आ गई होगी, thank you for watching this video, यह video बहुत ही जादा beginners के लिए थी, okay